हेलो, मैं प्रमेंद्र आप सबका स्वागत करता हूं Learn with Pramendra Rawat में। इस सेशन में हम डिस्कस करेंगे आर्मी जीडी के लिए मैथ्स का प्रैक्टिस सेट 30। तो चलिए शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन है, x प्लस वाई बराबर चार और x square minus y square बराबर आठ हो तो x माइनस वाई का मान ज्ञात कीजिए। एक फॉर्मूला मैंने आपको बताया था, a square minus b square बराबर a plus b into a minus b. अगर ये फॉर्मूला आपको याद है तो ये क्वेश्चन काफ़ी इजी है। यहाँ पे लिखते हैं x square minus y square बराबर आठ, तो ये आपका होगा ए स्क्वायर, ये आपका होगा बी स्क्वायर। तो a plus b means x plus y और a minus b means x minus y बराबर है आपका आठ। और x प्लस वाई की वैल्यू हमें कितनी दे रखी है, चार, तो चार गुणा x माइनस वाई बराबर है आठ। x माइनस वाई बराबर हमें पूछा है, बराबर होगा आठ बटे चार, इसको हमने पक्षांतर कर दिया, ठीक है, चार से कटेगा दो बार, तो x माइनस वाई की वैल्यू कितनी आ गई, दो, ऑप्शन नंबर ए। अगला प्रश्न है, एक कमरे की लंबाई 10 मीटर, चौड़ाई 5 मीटर और ऊंचाई 5 मीटर है। कमरे की दीवारों पर 75 सेंटीमीटर चौड़ा कागज़ लगवाने का खर्च दस रुपये प्रति मीटर की दर से हो तो कुल खर्च क्या होगा। आपको दे रखा है एल बराबर दे रखा है 10, बी बराबर आपको दे रखा है 5 मीटर और सी बराबर आपको दिया है 5 मीटर, सॉरी एच बराबर आपको दिया है 5 मीटर। तो कमरे की चार दीवारों का क्षेत्रफल क्या होता है, कमरे की चार दीवारों का क्षेत्रफल, चार दीवारों का क्षेत्रफल बराबर होता है आपका दो गुणा लंबाई धन चौड़ाई गुणा ऊंचाई। तो यहाँ पे आपको दे रखी है लंबाई दस प्लस चौड़ाई कितनी है पाँच और ऊंचाई कितनी है पाँच, तो दो गुणा दो गुणा दस और पाँच पंद्रह गुणा पाँच, तो पाँच दूना दस, दस गुणा पंद्रह बराबर कितना होगा, डेढ़ सौ मीटर स्क्वायर। तो ये आ गया आपका चार दीवारी का क्षेत्रफल, ठीक है। अब इसने क्या कहा कि कमरे की दीवारों पर पिचहत्तर सेंटीमीटर चौड़ा कोई कागज़ है, ठीक है, इसने कागज़ लगाया है जिसकी चौड़ाई तो कितनी है, पिचहत्तर सेंटीमीटर है, चौड़ाई कितनी है? पिचहत्तर सेंटीमीटर ये वाली, ठीक है। और इसकी लंबाई इसने बताई नहीं है, ठीक है। और इसने क्या बोला है? कागज़ लगवाने का खर्च दस रुपये प्रति मीटर की दर से क्या होगा? तो इसने हमें चौड़ाई दे रखी है पिचहत्तर सेंटीमीटर। अगर हम सेंटीमीटर को मीटर में कन्वर्ट करते हैं तो ये होगा आपका पिचहत्तर बटे सौ मीटर। तो इसकी कागज़ की चौड़ाई कितनी है? पिचहत्तर बटे सौ मीटर। और चार दीवारी का क्षेत्रफल कितना है? डेढ़ सौ मीटर स्क्वायर। तो जो चार दीवारी का क्षेत्रफल होगा वही क्षेत्रफल होगा कागज़ का, वही कागज़ का क्या होगा? क्षेत्रफल होगा, ठीक है। और कागज़ की हमारे पास केवल क्या है? लंबा चौड़ाई है और लंबाई हमारे पास नहीं है। तो कागज़ की लंबाई मान लो क्या है? एक्स है। तो कागज़ का क्षेत्रफल लंबाई गुणा चौड़ाई कितना है? चौड़ाई है आपकी पिचहत्तर बटे सौ बराबर होगा चार दीवारी के क्षेत्रफल के बराबर कितना है? डेढ़ सौ। तो एक्स बराबर क्या होगा? डेढ़ सौ बटे पिचहत्तर गुणा में आपका आएगा सौ। इसको पक्षांतर करते ही ये क्या हो जाएगा? उल्टा। पिचहत्तर से डेढ़ सौ कटेगा दो बार, तो सौ गुणा दो बराबर कितना होगा? दो सौ मीटर। तो इसकी जो लंबाई आई, कागज़ की लंबाई कितनी आई? दो सौ मीटर। और इसने मीटर में ही यहाँ पे खर्च दिया है, ठीक है। एक मीटर का व्यय कितना है? दस रुपये। तो दो सौ मीटर का व्यय कितना होगा? दो सौ गुणा दस बराबर दो हज़ार मीटर, ठीक है। इस क्वेश्चन को थोड़ा समझना पड़ेगा। क्वेश्चन को आप बार बार पढ़िए, बार बार पढ़ने से ही आपको क्वेश्चन समझ में आएगा, ठीक है। जो लोग इस वीडियो को लेटे लेटे देख रहे हैं उनको कुछ भी फ़ायदा नहीं होने वाला है। तो आप एक काम करिए, नोटबुक और पेन साथ में रखिए और साथ साथ में सॉल्व करते चलिए, ठीक है। चलिए अगले क्वेश्चन की ओर। इसको हमें सॉल्व करना है, ठीक है। आठ गुणा यहाँ पे है छः, कोष्टक शुरू दो बटे तीन भागा चार बटे नौ गुणा में आपका है दो बटे तीन बराबर क्या होगा। तो सबसे पहले हम क्या करते हैं, छोटा कोष्टक या फिर कोष्टक सॉल्व करते हैं, ठीक है, या ब्रैकेट सॉल्व करते हैं। तो आठ गुणा छः अंदर आपका है दो बटे तीन। जब भी आप भाग करते हैं, जैसे दो बटे तीन भागा चार बटे नौ है, यहाँ पे भागा है, ठीक है, चार बटे नौ है। जब भी हम भाग करते हैं तो ये वाली भिन्न तो क्या रहती है, सेम रहती है, ये आ, आ जाएगी यहाँ पे सेम भिन्न दो बटे तीन, और यहाँ पे साइन आएगा गुणा का, और ये वाली भिन्न हो जाएगी उल्टी नौ बटे चार। दो से कटेगा दो बार, दो से कटेगा तीन बार, तो यहाँ पे क्या आएगा गुणा, ये भिन्न हो जाएगी आपकी उल्टी नौ बटे चार, और गुणा में आपका है दो बटे तीन। अब इन सबको हम एक साथ ले लेते हैं, ठीक है। आठ गुणा छः सारे गुणा में है, गुणा यहाँ पे भी आएगा, गुणा दो बटे तीन, गुणा में आपका आएगा नौ बटे चार, गुणा में आपका है दो बटे तीन। तो यहाँ से तीन से कट गया नौ तीन बार, दो से चार कट गया दो बार, तीन से कट गया तीन एक बार, दो से कट गया दो एक बार, तो आंसर कितना आ जाएगा आठ छक्का अड़तालीस गुणा एक बराबर अड़तालीस, ऑप्शन नंबर डी। अगला प्रश्न आपका है, यदि एक बेलन की त्रिज्या दो गुनी हो जाए तो उसका आयतन कितना गुना बढ़ जाएगा? इसको ध्यान से समझना। बेलन की त्रिज्या पहले कितनी है? आर है। बाद में उसकी त्रिज्या कितनी कर दी गई? टू are कर दी गई, ठीक है, दो गुनी कर दी गई। अब आपको पता होगा बेलन का जो आयतन होता है वो क्या होता है? पाई आर स्क्वायर एच. यहाँ पे आर कितनी बार आया है? दो बार। तो यहाँ पे मैं क्या करूँगा, इसका स्क्वायर कर दूंगा, ठीक है। तो दो दूना चार, आर का स्क्वायर, यहाँ पे भी आर का स्क्वायर। तो वृद्धि कितने की हुई है? यहाँ से यहाँ तक कितने की वृद्धि हुई है? अगर मैं चार आर स्क्वायर में से आर स्क्वायर घटा दूँ तो कितने की वृद्धि हुई है? तीन आर स्क्वायर की। तो इसने यहाँ पे वृद्धि पूछी है, उसका आयतन कितना गुना बढ़ जाएगा? तो कितना गुना बढ़ेगा? तीन गुना, ठीक है, ऑप्शन नंबर बी। अगर आपको बेसिक से देखना है तो आप बेसिक से देख सकते हैं। पहले त्रिज्या आर थी, अब त्रिज्या कितनी हो गई? अब त्रिज्या हो गई आपकी टू are. तो पहले आपका जो क्षेत्र आयतन था वो क्या था? पाई आर स्क्वायर एच. अब आपका आयतन क्या होगा? पाई आर की जगह में हम लिखेंगे टू आर, स्क्वायर का मतलब दो बार आर, गुणा में आपका आएगा एच। तो पाई आर स्क्वायर एच, यहाँ पे आपका होगा दो दूना चार, चार पाई आर स्क्वायर एच. तो वृद्धि कितने की हुई? पहले ये था, यहाँ पे एक पा, पाई आर स्क्वायर है, यहाँ पे चार है, तो इन दोनों का डिफरेंस कितना आएगा? तीन पाई आर स्क्वायर एच. अगर हम इसमें से इसको घटाएंगे तो कितना आएगा? तीन पाई आर स्क्वायर एच. तो कितने की वृद्धि हुई? तीन गुनी वृद्धि हुई, ठीक है, option number B. Next question है, सही विकल्प का चयन कीजिए। आपको दिया हुआ है नौ सेक स्क्वायर ए माइनस नौ टेन स्क्वायर ए बराबर क्या होगा? इन दोनों में से हमने नौ तो ले लिया कॉमन, यहाँ बचेगा सेक स्क्वायर ए, यहाँ आपका बचेगा टेन स्क्वायर ए, ठीक है। एक फॉर्मूला आपका होता है one plus tan square A बराबर होता है आपका सेक स्क्वायर ए। इस फॉर्मूले को आप याद कर लीजिए, ठीक है, ये आपका फॉर्मूला होता है। और इनको हम अगर पक्षांतर करते हैं तो यहाँ पे आपका आएगा, यहाँ पे बचेगा एक, टेन स्क्वायर को लेके जाते हैं इधर तो यहाँ आएगा आपका sec square A minus tan square A, जो कि यहाँ पे दे रखा है, ठीक है। तो इसकी वैल्यू कितनी है? एक। तो यहाँ पे अगर हम एक रखते हैं तो नौ गुणा एक बराबर कितना होगा? नौ। ऑप्शन नंबर बी इसका बिल्कुल सही होगा। ऐसे ही कुछ एक दो फॉर्मूले और हैं, उनको भी आप नोट कर लीजिए। एक पहला फॉर्मूला है, पहला फॉर्मूला है आपका sine square A sine square theta plus cos square theta बराबर एक। दूसरा फॉर्मूला आपका है one plus tan square theta, जो अभी लिखा था हमने, one plus tan square theta बराबर सेक स्क्वायर थीटा। तीसरा फॉर्मूला आपका है one plus cot square theta बराबर होता है कोसेक स्क्वायर थीटा। ये फॉर्मूले भी आप साथ साथ में याद कर लीजिए। चलिए अगला क्वेश्चन आपके सामने है, पच्चीस बटे इक्यासी का की होल घात एक बटे दो। एक बटे दो का मतलब होता है रूट, तो रूट पच्चीस बटे इक्यासी, पच्चीस का वर्गमूल क्या होता है पाँच और इक्यासी का वर्गमूल क्या होता है नौ। अगर आपको ऐसे सॉल्व नहीं करना है तो आप ऐसे भी इसको सॉल्व कर सकते हैं। पच्चीस को हम लिख सकते हैं पाँच का स्क्वायर और इक्यासी को हम लिख सकते हैं नौ का नौ का स्क्वायर, नौ नमा इक्यासी। और इसकी जो होल घात है वो कितनी है एक बटे दो। अगर इनकी जो घातें जो सेम होती हैं जब, तो इसको हम लिख सकते हैं पाँच बटे नौ की होल, पाँच बटे नौ का होल स्क्वायर की होल घात कितनी है एक बटे दो। और जब भी ऐसा होता है तो इसको हम क्या करते हैं गुणा करते हैं, एम इंटू एन होता है, ठीक है, ए की पावर एम इंटू एन। तो पाँच बटे नौ गुणा में आपका आएगा दो, सॉरी पाँच बटे नौ की घात दो गुणा में आपका आएगा एक बटे दो, दो से दो कट गया तो पाँच बटे नौ इसका सही उत्तर होगा, ठीक है, ऑप्शन नंबर बी। अगला प्रश्न है, यदि दो बटे पाँच क्विंटल चावल की कीमत एक सौ अस्सी रुपये है, यहाँ पे आपको दिया है दो बटे पाँच क्विंटल, ठीक है, इसको मैं के, के से डिनोट कर रहा हूँ, क्विंटल चावल की कीमत जो है, चावल की कीमत क्या है, कीमत बराबर है आपकी एक सौ अस्सी रुपये। तो हम सबसे पहला का, काम क्या करते हैं, एक क्विंटल का यहाँ पे हम मूल्य निकालेंगे, ठीक है। तो एक क्विंटल चावल की कीमत क्या होगी, एक सौ अस्सी गुणा ये हो जाएगा यहाँ जाके उल्टा पाँच बटे दो, ये भाग में जाता है तो ये उल्टा हो जाता है, ठीक है, पाँच बटे दो। एक क्विंटल का हमें अब पता चल गया, अब हमें कितना निकालना है, चार बटे छः क्विंटल का। तो चार बटे छः क्विंटल का, क्विंटल की कीमत क्या होगी, एक सौ अस्सी गुणा पाँच बटे दो गुणा में आपका आएगा चार बटे छः, दो से कटेगा दो बार, दो से कटेगा तीन बार, तीन से एक सौ अस्सी कटेगा साठ बार, तो यहाँ पे आ जाएगा आपका छः पंजे तीस, तीन सौ रुपये, ऑप्शन नंबर ए। अगला प्रश्न है, समलंब चतुर्भुज में आमने सामने की भुजाएँ, भुजाओं का एक जोड़ा होता है। समलंब चतुर्भुज कुछ ऐसा होता है, ठीक है, ऐसा कुछ होता है। तो इसमें जो होती हैं ये वाली भुजाएँ क्या होती हैं, एक दूसरे के समांतर होती हैं, ठीक है, क्या होती हैं, समांतर, ऑप्शन नंबर बी। अगला है सेक साठ का मान क्या होता है, तो सेक साठ का मान होता है आपका ऑप्शन नंबर बी दो। तो ये आपको याद करने पड़ेंगे, ठीक है, बार बार ये आ रहे हैं तो आपको याद, आप इनको याद कर लीजिए, ठीक है।
अगला है, एक कक्षा के कुल छात्रों में से एक बटे चार छात्र प्रताप हाउस में, तीन बटे दस छात्र रंजीत हाउस में तथा तीन बटे बीस छात्र शिवाजी हाउस में पढ़ते हैं। बाकी बचे अट्ठारह छात्र चंद्रगुप्त हाउस में पढ़ते हैं। कक्षा में कुल छात्रों की संख्या कितनी है? माना कुल छात्रों की संख्या कितनी है? एक्स। कुल छात्रों की संख्या हमने मानी है एक्स। उसमें से एक्स में से एक बटे चार, एक्स का एक बटे चार मीन्स एक्स बटे चार छात्र कहाँ पढ़ते हैं? प्रताप हाउस में, प्लस रंजीत हाउस में पढ़ते हैं एक्स का तीन बटे दस मीन्स तीन एक्स बटे दस छात्र पढ़ते हैं रंजीत हाउस में, प्लस तीन एक्स बटे बीस छात्र आपके पढ़ते हैं शिवाजी हाउस में। अगर हम इन सबको ऐड करते हैं तो इनका एलसीएम आएगा बीस, चार से कटेगा बीस पाँच बार, तो पाँच से यहाँ गुणा करेंगे, पाँच गुणा एक्स बराबर पाँच एक्स प्लस दस से बीस कटेगा दो बार, तो यहाँ दो से गुणा दो तीन छः एक्स प्लस बीस से बीस कटेगा एक बार, तो एक से यहाँ पे गुणा तीन एकम तीन एक्स बराबर होगा पाँच और छः ग्यारह और तीन चौदह एक्स, चौदह एक्स बटे बीस। तो इतने छात्र जो हैं प्रताप हाउस, रंजीत हाउस और शिवाजी हाउस में पढ़ते हैं। तो टोटल छात्र कितने हैं? एक्स, और बाकी जो बचे हुए छात्र हैं वो कितने हैं? अट्ठारह। तो यहाँ से अगर हम बचे हुए छात्र निकालते हैं तो यहाँ से शेष छात्र आएंगे, शेष छात्र कितने होंगे? एक्स माइनस चौदह एक्स बटे बीस। अगर इस इनका हम एलसीएम लेते हैं, एक्स के बटे में होगा एक, इनका एलसीएम आएगा बीस, तो बीस एक बीस अंकी बीस, तो यहाँ होगा बीस से गुणा बीस गुणा एक्स बराबर होगा बीस एक्स माइनस बीस एकम बीस, तो एक से गुणा चौदह एकम चौदह एक्स। तो यहाँ पे आपके पास आएगा चौदह में से सॉरी बीस में से चौदह गया छः एक्स बटे बीस। तो छः एक्स बटे बीस क्या है? शेष छात्र हैं जो कहाँ पढ़ते हैं? चंद्रगुप्त हाउस में। और इसकी वैल्यू हमें कितनी दे रखी है? अट्ठारह। छः एक्स का मान हमें दिया है अट्ठारह, एक्स का मान कितना होगा? एक्स बराबर होगा अट्ठारह गुणा, इसको हम क्या करेंगे? पक्षांतर, और ये हो जाएगा उल्टा बीस बटे छः, छः से कटेगा अट्ठारह तीन बार, और x की वैल्यू कितनी आएगी? तीन गुणा बीस बराबर साठ। तो टोटल छात्र कितने होंगे? साठ। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन है, एक हज़ार पाँच सौ चौंतीस में कम से कम कौन सी संख्या जोड़ी जाए कि यह इकतीस का पूर्ण भाजक बन जाए। तो इसका जो, इसको जो सॉल्व करने का तरीका है, इसमें हम भाग देंगे इकतीस से किसमें? पंद्रह चौंतीस में। तो ये भाग जाएगा, पहले पहली बार जाएगा चार तिया बारह, पाँच तिया पंद्रह, चार बार जाएगा, ठीक है, चार एकम चार, चार तिया बारह, यहाँ पे आपका बचेगा नौ, यहाँ आपका बचेगा चार में से दो गया दो, उतर के आएगा चार, अब जाएगा आपका नौ बार, नौ एकम नौ, नौ तिया सत्ताईस, और इसमें से बचेगा आपका चौदह में से नौ गया पाँच, यहाँ पे आपका बचेगा एक, तो यहाँ पे शेष कितना बच गया पंद्रह। अगर हमारे पास सोलह और होते तो इकतीस से ये पूरी तरह से डिवाइड हो जाता, ठीक है। अगर आपको ऐसे समझ में नहीं आ रहा तो आप इकतीस में से अगर पंद्रह को ऐड करेंगे तो कितना आएगा सोलह, तो सोलह अगर हम इसमें ऐड करते हैं तो क्या होगा, ये संख्या जो है पूरी तरह से इकतीस से डिवाइड होगी, ठीक है, ऑप्शन नंबर बी। अगला प्रश्न है, वह संख्या ज्ञात करें जिसमें छः जोड़ने पर इनका पूर्ण भाजक बन जाए। तो इन सब का हम क्या करेंगे, एलसीएम लेंगे। सत्ताईस के गुणनखंड आपके होते हैं तीन गुणा तीन गुणा तीन, छत्तीस के गुणनखंड आपके होते हैं छत्तीस बराबर होता है दो दूनी चार तिया बारह तिया छत्तीस, और तिरसठ के गुणनखंड होते हैं तीन तिया नौ सता तिरसठ, और एक सौ आठ के गुणनखंड होते हैं दो दूनी चार दूनी दो दूनी चार दूनी आठ आठ सॉरी सॉरी आठ नहीं आएगा, सॉरी यहाँ पे आएगा दो दूनी चार तिया बारह तिया छत्तीस तिया एक सौ आठ। तो एक सौ आठ के गुणनखंड ये होते हैं, ठीक है। अब इनमें से अगर हमें एलसीएम निकालना है तो पहले हम क्या करेंगे, जोड़े बनाएंगे। तो सब में कॉमन क्या है, एक तो ये तीन है, ठीक है, ये वाला, ये तीन जो है ये सब में कॉमन है, पहला तीन। दूसरा ये वाला तीन जो है एक यहाँ पे है, एक यहाँ पे है और एक यहाँ पे है और एक यहाँ पे है। दो तीन तो कॉमन आ गए, एक ये वाला तीन भी बचा है, एक ये वाला और ये दो में कॉमन है, ठीक है। उसके बाद ये दो इसमें और इसमें, ये वाला दो भी इसमें और इसमें, तो इसका एलसीएम आपका आएगा तीन, ये तीन, ये वाला, उसके बाद ये वाला गुणा तीन गुणा तीन गुणा तीन गुणा तीन, तीन बार तीन है। उसके बाद दो गुणा दो गुणा दो, दो गुणा दो गुणा बचा है आपका सात, एक दो तीन सात। उसके बाद इसको गुणा करेंगे तो क्या आएगा, दो दूना चार तिया बारह तिया छत्तीस तिया एक सौ आठ, एक सौ आठ गुणा सात बराबर आपका होगा सात अठा छप्पन और सात एकम सात, सात सौ छप्पन। तो इसने बोला है वह संख्या ज्ञात करें जिसमें छः जोड़ें, तो इसमें से अगर हम छः माइनस करते हैं सात सौ छप्पन तो वो संख्या हमें प्राप्त हो जाएगी सात सौ पचास। सात सौ छप्पन में से छः जाएगा, कितना बचेगा सात सौ पचास, ऑप्शन नंबर डी। अगला प्रश्न है tan theta plus cot theta बराबर दो है तो थीटा का मान क्या होगा। इसको आप तभी कर सकते हैं जब आपको थीटा की वैल्यू पता होंगी। तो यहाँ पे अगर मैं रखता हूँ थीटा की वैल्यू पैंतालीस, ऑप्शन से भी हम कर सकते हैं, तो टेन थीटा का मान होता है एक प्लस कॉट थीटा का मान भी कितना होता है एक, तो बराबर होगा आपका दो, ऑप्शन नंबर ए।
अगला प्रश्न है, दस व्यक्ति एक काम को बीस दिन में पूरा करते हैं तो बीस व्यक्ति उसी काम को कितने दिन में पूरा करेंगे? तो फॉर्मूला था आपका M one into D one बराबर होता है M two into D two. तो एम वन की वैल्यू है दस, डी वन डी वन की वैल्यू है बीस बराबर एम टू की वैल्यू है बीस और डी टू की वैल्यू हमें फाइंड करनी है। तो इस बीस को हम यहाँ लेके जाएँगे तो दस गुणा बीस बटे बीस, तो बीस से बीस कट गया, तो कितना आएगा डी टू बराबर दस दिन में, ऑप्शन नंबर ए। अगला है, एक पार्क की लंबाई तथा चौड़ाई का अनुपात तीन अनुपात एक है। पार्क की परिधि 320 मीटर है। पार्क की भीतरी दीवार की ओर दो मीटर चौड़ा एक रास्ता बनाया गया है। रास्ते को बनाने का कुल खर्च डेढ़ रुपये प्रति वर्ग मीटर की लागत से कितना होगा? आपको दिया है लंबाई और चौड़ाई का अनुपात। एल अनुपात बी आपको दे रखा है तीन अनुपात एक, तीन की वैल्यू, तीन को हम लिख सकते हैं तीन एक्स और एक को हम लिख सकते हैं एक्स। और आपको दिया है आयत का परिमाप या पार्क का परिमाप। आयत का परिमाप बराबर है आपका 320 मीटर के, और आयत का परिमाप क्या होता है? दो गुणा लंबाई धन चौड़ाई बराबर है 320 के। लंबाई कितनी है? तीन एक्स, दो गुणा तीन एक्स प्लस चौड़ाई कितनी है? एक्स बराबर है 320 मीटर के। तो तीन एक्स प्लस एक्स बराबर कितना होगा? चार एक्स। तो दो गुणा चार एक्स बराबर होगा 320 के, और एक्स बराबर क्या होगा? 320 बटे चार दूना आठ, आठ से कटेगा बत्तीस, चार बार, तो यहाँ पे आएगा चालीस। तो x की वैल्यू कितनी आ गई? चालीस मीटर। तो इसकी चौड़ाई आई चालीस मीटर और इसकी लंबाई कितनी आएगी? चालीस गुणा तीन बराबर कितना होगा? एक सौ बीस मीटर। ठीक है, अब ये जो पार्क था इसके अंदर क्या किया गया? दो मीटर चौड़ा एक रास्ता बनाया गया है। इस रास्ते की जो चौड़ाई है वो कितनी है? दो मीटर, यहाँ पर भी दो मीटर, यहाँ पर भी दो मीटर। और इस पूरे पार्क की जो लंबाई है वो कितनी है? 120 मीटर। 120 मीटर। इसकी चौड़ाई कितनी है? 40 मीटर। कुछ दिन पहले मैंने आपको एक फॉर्मूला बताया था, क्योंकि ये क्वेश्चन रिपीट हुआ है। एक फॉर्मूला था, इस रास्ते का जब हम एरिया निकालते हैं, इसका क्षेत्रफल हम निकालते हैं, तो इसका क्षेत्रफल होता है रास्ते का क्षेत्रफल क्षेत्रफल जब रास्ता भीतर की ओर बनाया गया होगा, ठीक है, इसका क्षेत्रफल होता है दो एक्स गुणा लंबाई धन चौड़ाई माइनस दो एक्स। यहाँ पे एक्स बराबर है दो मीटर रास्ते की चौड़ाई, ठीक है। तो इसमें अगर हम वैल्यू रखते हैं दो गुणा एक्स की वैल्यू कितनी है दो, लंबाई कितनी है 120 प्लस चौड़ाई कितनी है 40 माइनस दो गुणा दो, तो दो दूना चार, यहाँ पे आपका होगा 120 प्लस चालीस एक सौ साठ माइनस दो दूना चार, तो चार गुणा एक सौ साठ में से चार जाएगा कितना बचेगा एक सौ छप्पन मीटर स्क्वायर। इसको आगे हम कैलकुलेट नहीं कर रहे हैं, ठीक है। तो इतना मीटर स्क्वायर इसका क्या आएगा, एरिया आएगा इस रास्ते का। अब इसने बोला है कि एक मीटर का खर्चा कितना है, डेढ़ रुपये। एक मीटर का खर्चा कितना है, एक मीटर स्क्वायर का खर्चा है डेढ़ रुपये, और हमारे पास कितना मीटर स्क्वायर है, चार गुणा एक सौ छप्पन मीटर स्क्वायर का खर्चा कितना होगा, डेढ़ रुपये गुणा चार गुणा एक सौ छप्पन, तो चार गुणा पंद्रह कितना होगा, पंद्रह चौको साठ, पंद्रह चौको साठ और एक जीरो यहाँ पे पहले से ही है, ठीक है। तो यहाँ पे एक दो अंक हैं दशमलव के बाद, तो यहाँ पे भी एक और दो, तो यहाँ पे आपका आ गया छः, छः से अगर एक सौ छप्पन को इन दोनों को गुणा करके कितना आया छः, तो छः गुणा एक सौ छप्पन बराबर कितना होगा, छः छः का छत्तीस और छः पंजे तीस और छः कम छः और तीन, छः कम छः और तीन नौ, छः छः का छत्तीस, छः पंजे तीस और तीन तैंतीस, छः कम छः और तीन नौ, नौ सौ छत्तीस। चलिए इसको दोबारा से गुणा करते हैं, ठीक है, यहाँ पे थोड़ा सा कन्फ्यूजन हो गया है। छः छः का छत्तीस, छः पंजे तीस और तीन तैंतीस, छः कम छः और तीन नौ, नौ सौ छत्तीस रुपये इस पर कुल खर्चा आएगा, ठीक है। तो उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा है तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और।